दोस्तों, श्रीलंका के आगे कप्तान रोहित दूसरी गेंद पर ही चार रन बनाकर आउट हो गए थे, लेकिन इसके बाद virat kohli और shubhman Gill ने श्रीलंका के गेंदबाजों की पूरी तरह धुलाई कर दी। और दोस्तों, virat kohli तो अपने शतक के काफी करीब पहुंच गए थे और दोस्तों सभी फैंस उनके शतक का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि दोस्तों वो आज के मैच में शतक लगाते ही सचिन की बराबरी कर लेते। लेकिन दोस्तों, जब इन दोनों बल्लेबाजों ने शानदार बैटिंग करते हुए दूसरे विकेट के लिए 190 रनों की बेहतरीन पार्टनरशिप कर ली थी और दोस्तों shubhman Gill भी अपने शतक से केवल आठ रन दूर खड़े थे, तभी दोस्तों दिलशान मधुशंका ने उनको आउट कर दिया। और दोस्तों shubhman Gill बयानवे गेंदों में बयानवे रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए। उनके इस पारी में ग्यारह चौके तो दो छक्के शामिल थे। तो दोस्तों एक सौ छियानवे रन के स्कोर पर जब virat kohli अपने शतक से केवल बारह रन दूर खड़े थे, तभी उनको दिलशान मधुशंका ने ही आउट कर दिया। और दोस्तों virat kohli चौरानवे गेंदों में ग्यारह चौकों की मदद से अट्ठासी रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए थे। और दोस्तों virat kohli अपने शतक से बारह रन दूर रह गए। और दोस्तों ये दोनों ही खिलाड़ी आज के मैच में शतक डिजर्व करते थे, लेकिन दोस्तों दिलशान मधुशंका ने आज के मैच में कमाल का प्रदर्शन करते हुए शुरुआत के तीनों ही भारतीय बल्लेबाजों को एक के बाद एक करके आउट किया। ऐसे में दोस्तों virat kohli ने आज के मैच में भी शतक मिस कर दिया है और इस वजह से वो SachinTendulkar की बराबरी नहीं कर पाए हैं।